हाई फ्रेंड्स वेलकुम तो मैं चैनल आज मैं आपको बताने वाली हूँ आपका मेकप भी रिमूव कर सकता है बहुत एजीली तो अगर आपके वीडियो पसंद आए तो प्लीज नीचल लाइक अवर्टन दबाईए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब केज़ेगा मैं यहाँ पर वाटर्प्रूफ मेकप भी रिमूव करके दिखाने वाली हूँ इसके लिए मैं इहाँ इंसाइड शाइन का वाटर्फूफ ऐलाइनर अपलाय करूंगी यह शाइली लाइनर है और लगाने के बाद बहुत अच्छा लगता है लाइनर को ओपन करने के बाद इस तरीके से एक्सिव लिक्विड को निकाल देंगे और लाइनर अपलाय करने के लिए आईब्रो की लिए जहां खंदम होती है वहाँ एक फिंगर रखकर ऐसे स्ट्रेच करेंगे और लाइनर अपलाय करना शुरू करेंगे और ऐसे ही दूसरी आइपे पी लाइनर अप्लाई कर लेंगे यह दोनों आइस पर मैंने लाइनर लगा लिया है तो अब इसे सूखने के लिए छोड़ देंगे लाइनर सूख चुका है तो मैंने यहां पर अलोवेरा जैल लिया है पतांजली का अब मैं आपको यह लाइनर और लेप शेड अलोवेरा जैल से रिमूव परके दिखाऊंगी तो उसके लिए मैंने यहां पर एक मटर के धाने जितना अलोवेरा जैल लिया है अपने हाथ पर अब इसे फिंगर पे लेकर इस तरीके से आईलाइनर पे अपलाए करना है अलोवेरा जेल से मेकप रिमॉव करने से आपको यह बैनिफिट मिलेगा कि आपको इसकेन पर क्यमिकल वाले मेकप रिमॉवर यूज नहीं करने पड़ेंगे मैं इसे आपको अपने लिप्स्टिक भी रिमूव करके दिखा देती हूँ यह मैट लिप्स्टिक है तो इस पे भी फिंगर से इस तरीके से अप्लाई कर देंगे यह लोगरा जेल इसे 30 सेकंड्स के लिए ऐसे ही छोड़ देना है 30 सेकंड्स हो चुके हैं तो अब मैं इसे रिमूव करके दिखा देती हूँ इसके लिए मैंने हैं पर कॉटन प्लैट लिया है और इसे आई बगकर इस तरीके से हल्का सा प्रेस करेंगे और आराम से लाइनर रिमूव करेंगे यह आप देख सकते हैं कितना स्मूडली लाइनर हट चुका है वो भी सिफ एक बार में यह देखें और सेम कॉटन पैड्स से दूसरी आई का भी लाइनर रिमूव कर देंगे इसकी जगह आप नॉर्मल कॉर्टन या फिर वाइप्स भी ले सकते हैं यह आप देख सकते हैं कितने आराम से लाइनर रिमूव हो चुका है दूसरी आई का भी और इसे रिमूव करने के बार मुझे कुछ भी स्टिकिनेस फील नहीं हो रही है जैसे बाकी रिमूवर्स में पील होता है अब मैं अपना लेप शेट रिमूव करके दिखाती हूं उसके लिए लेप्स पर ऐसे कॉटन पैटर्क लेंगे और हलका सा प्रेस करेंगे और इसे भी बड़े ही आराम से रिमूव कर देंगे यह आप देख सकते हैं लिपशेट कॉटन में आ रहा है यह देखिए मेरा लिपशेट भी बड़े ही अराम से रिमूफ हो चुका है तो आप इसे घर पर ट्राइ करके देखिए आई होप आपको पसंद आएगा और अगर आपको वीडियो हेल्फुल लगा हो तो इंचे लाइ